हेलो फ्रेंड्स, फिर से मेरे नए व्लॉग में आप सभी का स्वागत है। तो मेरा morning कुछ इस तरह से स्टार्ट हो रहे हैं। और बताइए आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने जीवन में व्यस्त होंगे। तो मैं यहाँ पे बनाने जा रही हूँ आलू परवल सोयाबीन की सब्ज़ी, और वो भी थोड़ी स्पाइसी। तो मैं सब्ज़ी मतलब मैंने आलू अभी है ना, जब भी मैं खाना बना रही हूँ तो आलू बॉईल करके, ये वाले आलू है ना बहुत ही अच्छे लगते हैं बॉईल करके खाने में, और एक उजले वाले आते हैं वो बिल्कुल भी नहीं अच्छे लगते। तो मैं आलू को बॉईल करके ही अभी बनाती हूँ फ़िलहाल। तो मैंने परवल को फ्राई कर लिया है, अब मैं सोयाबीन को फ्राई कर रही हूँ। तब तक मैं आलू छील लेती हूँ जब तक हमारी सोयाबीन फ्राई होगी। तो यहाँ पे हमारी जो आलू जो अच्छे से छिल चुकी थी उसे मैंने फोड़ लिया, और यहाँ पे सोयाबीन भी फ्राई हो गई है। और मैं ऑयल डाल चुकी हूँ कढ़ाई में। तो ऑयल जब हमारी गर्म हो जाएगी तो इसमें मैं डाल दूँगी पचफोड़ना। आप लोग क्या बोलते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। जो जिसमें मेथी, जमाइन, जीरा, सौंफ वगैरह रहते हैं उसे आप लोग क्या कहते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मैं वही डालती हूँ और फिर उसके बाद मैं डालती हूँ इसमें सारे मसाले घोल करके पानी में ऐड करके। और उसके बाद बीच में जो है ना हम थोड़ा बहुत जो है मेरा काम वो सब भी मैं करती रहती हूँ, ताकि हमारी किचन जो है मतलब वहाँ पे मैं खड़ी नहीं रहती हूँ, जो हमारे काम हाथ लगे हो जाए। फिर उसके बाद ये रहेगा कि थोड़ा बहुत इधर उधर करना पड़ेगा, पर यहाँ पे जगह भी खाली होना चाहिए क्योंकि मुझे खाना बनाते बनाते फिर यहाँ पे भी कुछ कुछ करना पड़ता है, तो इसलिए। और इसमें जो फिर हमने कढ़ाई में से सब कुछ फ्राई करके एक बार में जब मैं जब भी मैं सब्ज़ी बनाती हूँ तो फ्राई करके जब मैं कुकर में ऐड कर देती हूँ ना, तो उससे हमारी सब्ज़ी परफेक्ट बन जाती है। एक बार मतलब अच्छे से पक जाती, सीटी लगा देती हूँ तो। तो हस्बैंड आ गए तो उनको मतलब स्नान वगैरह करके फिर उनके लिए मैं रोटी सेक रही हूँ। तो रोटी सब्ज़ी और भिंडी का भुजिया उधर चढ़ा हुआ है तो वो सब मैं दे दूँगी। फिर उसके बाद जो है मैं अपने लिए रोटी वगैरह बना के रखूँगी। तो अभी मैं अभी सुबह के बज रहे हैं कितना, छः बज रहे होंगे, तो मैं यहाँ पे बनाना स्टार्ट कर दी हूँ नाश्ता morning का। तो morning में मैं रोटी सब्जी और भिंडी का भुजिया थोड़ी सी बना रही हूँ, जो कि बाबू जो है वो मतलब आलू वगैरह मतलब खाती है रेयरली, उतना नहीं खाती। भिंडी बहुत ही ज़्यादा पसंद है, जैसे इसके पापा को सोयाबीन पसंद है उसी तरह इसे भिंडी पसंद है, तो मैं बस वही बना रही हूँ। तो भिंडी को थोड़ा मतलब दबा दबा रही हूँ इसलिए क्योंकि हमारी थोड़ी सी भिंडी है जो थोड़ी सी मतलब एक दिन ज़्यादा हो गया था, तो इसलिए थोड़ी सी भिंडी होती है ना उसमें सूख जाती है, तो इसलिए मैं भिंडी को थोड़ी सी दबा रही थी। वैसे तो मैं भिंडी को ना थोड़ी देर पानी में छोड़ दी थी ताकि हमारी भिंडी जो थोड़ी सी अच्छी हो जाए।
तो मैं, मेरी भिंडी अच्छे से पक गई है, बस अब हस्बैंड के लिए खाना लगा देती हूँ, उसी साथ मतलब बाबू भी खा लेगी। तो जब मैं खाना लगाती हूँ तो हस्बैंड और बच्चे दोनों साथ में खा लेते हैं और वो खा लेते हैं तो मेरा एक मतलब माइंड फ्री हो जाता है, बच्चे कुछ खाए हैं तो टेंशन एक फ्री हो जाते हैं। तो मैंने फाइनली नाश्ता बना लिया है और उन्हें दे आई थी और अब मैं अपने लिए रोटी फटाफट सेक लूँगी। तो मैंने ना हस्बैंड को दे दी थी और उसके बाद फिर मैं जो हमारे आटे बचे थे उसकी मैं रोटी सेक लेती हूँ, क्योंकि जब रोटी मतलब नहीं बन पाती है, मतलब नहीं बनाती हूँ तो फिर आटा थोड़ी सी ढीला हो जाती है, क्योंकि अभी गर्मी का सीज़न चल रहा है तो इसलिए थोड़ी सी आटा ढीला हो जाती है, फिर रोटी परफेक्ट नहीं बनती जैसे हम बनाना चाहते हैं उस तरह के आटा। फिर से अगर आप आटा डाल के भी गूँथो ना तो उस टाइप का आटा नहीं बन पाएगा, तो इसलिए जब भी बना रहे हैं उसी टाइम बना करके मैं हॉटपॉट में रख दूँगी। तो ये हमारी रोटी लास्ट रोटी है जो वो कुत्ते के लिए है। तो मैं जब भी खाना बनाती हूँ तो लास्ट रोटी जो है वो नहीं खाती हूँ, ना किसी को खाने देती हूँ। और तब तक मैं जो यहाँ पे दूध वगैरह हमारे थे उसे मैं ढक रही थी और यहाँ पे किचन को भी क्लीन कर लूँगी। तो पहले हस्बैंड जो है खा के चले गए और ये बीच में स्कूल चले जाएगी थोड़ी देर के बाद ये भी। तो मैं यहाँ पे किचन को जो है अच्छे से क्लीन वगैरह कर लेती हूँ। उसके बाद फिर हमें जो है ना आज पोछा भी लगाना है, तो इसलिए पोछा तो रियरली मतलब लगाती ही रहती हूँ, पर आज थोड़ी अच्छे से क्लीन वगैरह घर को करना है। थोड़ी सी ना मैसी हो गई है, मैं दो तीन दिन से ना साफ मतलब साफ वगैरह नहीं कर रही हूँ, थोड़ी सी मेरी तबीयत ख़राब सी लग रही थी और इसलिए कोई बात था, इसलिए मतलब नहीं कर पा रही थी अच्छे से घर वगैरह क्लीन। तो आज मैं ना घर को अच्छे से क्लीन वगैरह साफ़ सुथरा करूँगी और मैं यहाँ पे कर रही हूँ ये साफ़ सफाई। और ये यहाँ पे परेशान कर रही है, वो बार बार जीरा बोले जा रही थी, जीरा जीरा, जो कि इसे जीरा बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो गुस्से से भाग गई, मैंने इसे थोड़ी सी लगा दी हाथ। तो बच्चे का ये सब होता ही रहता है। और फिर मैं यहाँ पे किचन को क्लीन करने लगी। जब मेरा बर्तन खाली होता है ना तभी मैं सिंक में डाल करके धो ही लेती हूँ, मतलब मैं बर्तन को रखती नहीं हूँ। तावा वगैरह भी रोटी जब मेरी बन जाती है तो उसी टाइम में जो है ना थोड़ी सी मतलब ठंडा होने के बाद ही मतलब धोती हूँ, पर मैं साफ़ ही कर देती हूँ क्योंकि मुझे ना साफ़ साफ़ सफाई बहुत ही पसंद है। मुझे मेसी घर बिल्कुल नहीं पसंद है जो इधर उधर फैली हो। तो मैं यहाँ पे दो बार अच्छे से क्लीन कर ली हूँ। आप लोग से मैं शेयर की हूँ, जब भी मैं साफ़ करती हूँ ना तो एक बार नहीं दो बार कपड़े भिंगा कर पोंछ देती हूँ, क्योंकि हमारे एक बार में डस्ट हटती है, दूसरे बार में जो अच्छे से साफ़ सफाई हो जाती है। तो हमारी किचन देखिए कितनी लाइट कर रही होगी, आप लोग देखिएगा। हम ये नहीं कि आप लोग को हर चीज़ वीडियो में दिखाते ही रहे हैं, बस थोड़ी थोड़ी जो हमसे बन पाता वो हम दिखाते हैं। नहीं तो मैं किचन को ना अच्छे से क्लीन वगैरह रखने का बहुत ही ज़्यादा कोशिश करती हूँ, क्योंकि किचन में खुद रहते हैं, अगर साफ़ सफाई नहीं रहेगी ना तो मन भी नहीं लगेगा।
तो मैं यहाँ पे कर रही थी झाड़ू जो है ना, जब मैं झाड़ू लगाती हूँ ना, थोड़ी बहुत इधर उधर कचरा जो मिलती है दीवार वगैरह पे जो ना कीड़ा वगैरह आ जाती है तो रात में जब लाइट जलती है तो उसी टाइम में ना मैं साफ़ सफ़ाई भी कर लेती हूँ। तो मैं यहाँ पे कर लेती हूँ अच्छे से झाड़ू और फिर उधर भी कर लूँगी, फिर उसके बाद थोड़ी बहुत पोछा भी करना है। तो इसीलिए लगे हाथ ही मैंने बेसिन को साफ़ कर लूँगी, फिर उसके बाद थोड़ी उधर जो झाड़ू बची है लगाने के लिए तभी लगाऊँगी। जब आ, याद आ जाता है ना ये करना ही है तो कर ही लेना चाहिए, नहीं तो इससे क्या होता है हमारी जो ना मतलब ये याद नहीं रहती कि हमें ये करना है ये करना है, कभी ना भूल जाते हैं। तो स्नान करने के बाद मन नहीं करता है, तो स्नान करने से पहले कर लो ना तो बहुत ही अच्छा रहता है, बहुत ही रिलैक्स फील होता है, नहीं तो वो मन नहीं करता ये सब करने का। ये सब है क्या, आप ना स्नान करने जा रहे हो तभी कर लो ना तो अच्छा लगता है, और अगर स्नान कर लिए तो उस टाइम उसके बाद नहीं मन नहीं करता ये सब मतलब काम करने का। तो साफ़ सफाई है ना स्नान करने से पहले ही कर लेना चाहिए। तो मैं यहाँ पे कर रही हूँ ये थोड़ी सी डस्ट वगैरह जो है पंखे में बहुत ही ज़्यादा हो गई, जिससे कि ना अगर आप पंखे को ना डस्ट रहने दो, साफ़ नहीं करो ना, तो हमारे पंखे जो बहुत कम हवा देती है, बहुत कम, मतलब जितना देना चाहिए उतना नहीं देती है। और फिर आप पंखे को ना क्लीन कर दो, वो जो डस्ट रहती है ना उससे थोड़ी सी भारीपन शायद आ जाती है, हमें नहीं पता क्या होता नहीं होता है, पर हमारे पंखे जो थोड़ी कम हवा देने लगती है और उससे ना जो भी कचरे रहते हैं, हम सोए रहते हैं, हमें क्या पता, मतलब डस्ट बहुत कन कन सा रहता है जो पता भी नहीं चलता है, तो हमारे नाक वगैरह में लग जाती है। तो जब हम सांस लेते हैं, पंखा वगैरह चलती है, तो हमारे गं, गंदा जो वो नाक के अंदर ही जाती है, तो सेहत के लिए अच्छा नहीं। तो घर को हम जितना साफ़ रखें उतना हमारे लिए अच्छा रहता है। और मैंने पंखा को ना एक बार झाड़ू से साफ़ कर दिया, फिर सूखे कपड़े से, फिर गीले कपड़े से, इससे हमारी जो है ना पंखे अच्छे से क्लीन हो गए। अगर मैं डायरेक्टली गीले कपड़े से साफ़ करती ना सब कुछ छोड़ करके, तो मुझे ना बार बार जो है उसे साफ़ कर, मतलब गीले कपड़े को ना ऊपर नीचा करके ना डुबो डुबो कर साफ़ करना पड़ता, जिससे कि हम <laughs> कभी गिर भी सकते थे। जो आप लोग देख सकते हैं कि मैं एक कुर्सी पे चढ़ के साफ़ कर रही थी, इसलिए मैं बता रही हूँ। तो यहाँ पे ना डस्ट वगैरह आ गई थी, तो यहाँ पे भी मैं अच्छे से साफ़ सफाई कर दूँगी। और मेरी बेटी जो है वो नेल पेंट वगैरह जो बहुत ही ज़्यादा फैला दी थी, उसको ना ये सब करना अच्छा लगता है। लड़की को ना ये सब बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है, जन्म लेते ही है ना, मतलब थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी, थोड़ी सी भी समझदार, तो वो नेल पेंट वगैरह। और लड़का जो होता है उसका ये सब काम नहीं रहता है, मतलब ये सब करना। लड़का का अलग ही लक्षण रहता है और लड़की का अलग ही रहता है। तो बस मैं वही बता रही हूँ। और ये हमारे टेबल पर ना एलोवेरा मैं जब एक दिन ना काट के रखी थी ना, एलोवेरा से मैं एक दिन ना मैं अपने लिए ना हेयर पैक बनाई थी और एक दिन फेस पैक, तो बस उसी को मैं जब मैं हटा रही थी ना, लग बना रही थी, तो यहाँ पर लग गई थी, तो वो हट नहीं रही थी गंदे तो मैं यहाँ पे बेडशीट बिछा रही थी। बेडशीट को आज हमने चेंज कर दिया है। और हस्बैंड जो खा के गए थे वो मैं थाली भी नहीं उठाई थी। तो बस मैं वही थाली उठा रही थी और उसके बाद जो है कपड़े वगैरह बहुत ही ज़्यादा फैले हुए थे तो बस उसी को मैं अभी तय लगा दूँगी। जब बच्चे हस्बैंड जाते हैं ना तो थोड़ा सा रूम बहुत ही, थोड़ा सा नहीं, बहुत ही ज़्यादा मेसी हो जाते हैं। तो मैं उसे ही साफ़ सुथरा कर रही थी। अगर मेरा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आता है ना, प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मेरे चैनल पे जो भी है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन घंटे को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। और प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मदद कीजिए, हेल्प कीजिए प्लीज़। और आशा तो मतलब कोई भी काम में मतलब बिना फल का, बिना मेहनत का फल नहीं मिलता है, वो हम समझते हैं, हर कोई समझता है। तो बस मैं वही कह रही हूँ, थोड़ी सी आप लोग मदद करेंगे, जैसे सबका करते हो वैसे मेरा भी कीजिए। तो बहुत हेल्पफुल, बहुत ही motivation मिलता है, एक भी लाइक एक भी सब्सक्राइब आ जाता ना एक्स्ट्रा तो बहुत ही ज़्यादा मतलब मैं बता नहीं सकती, बहुत ही मोटिवेट मिलता है। बहुत ही अच्छा फील होता है कि हाँ मेरे कुछ हो रहा है मतलब अगर काम करो ना, कोई तारीफ़ कर देना तो और अच्छा लगता है। तो उसी तरह ये है, अगर कुछ कर, मैं कर रही हूँ, इसमें कुछ मतलब आ जाए ना तो एक अलग ही मतलब और करने में थोड़ी सी ना मेहनत कर, और भी करने में मतलब बहुत ही अच्छा लगने लगता है। तो चलिए ज़्यादा बात ना करते हुए मैं अपने काम की तरफ़ लगती हूँ। तो प्लीज़ आप लोग जो भी मेरे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन घंटी को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। और मैं यहाँ पे कर रही हूँ, मेरे जो कपड़े हैं उसे मैं धोऊंगी, पर आज नहीं धोऊंगी, बस थोड़ा बहुत कपड़ा आज मैं धो लूँगी, ज़्यादा नहीं धोऊंगी। तो मेरा झाड़ू जो अच्छे से लग गया है। और झाड़ू लगाने के बाद जो है ना थोड़ी सी बर्तन वगैरह है वो सब धोना है। तो पहले मैं पोछा लगा लेती हूँ, झाड़ू कचरा वगैरह मैंने उठा लिया था। मैं यहाँ पे मतलब पोछा लगा लेती हूँ, क्योंकि जो मैंने अभी इस रूम को अच्छे से क्लीन किया था ना मतलब पंखा वगैरह तो वो जो है मतलब नीचे गंदा वगैरह बहुत ही ज़्यादा हो गई थी, इसलिए पोछा तो ऐसे लगाती ही रहती हूँ, पर आज मैं लगाए बगैर नहीं रहूँगी, क्योंकि मतलब पैर वगैरह रखूँगी ना तो उससे हमारे बेड गंदे हो जाएँगे, तो चिप चिप हो जाएगी, अच्छी नहीं लगेगी, इसलिए मैंने पोछा वगैरह लगा दिया। और मैं यहाँ पे धो रही हूँ बर्तन। तो हमारी बर्तन जो अच्छे से धुल चुकी है और बची एक कढ़ाई, उसे भी तावा कढ़ाई को भी मैं अच्छे से धो लूँगी। तो फाइनली मैंने कढ़ाई को भी और तवा को भी मैं अच्छे से धो लूँगी। और फिर उसके बाद जो थोड़ी सी पूजा की बर्तन है वो भी धोऊँगी, क्योंकि मैंने पूजा भी नहीं किया है। तो बस इसके बाद हमें मतलब हस्बैंड बच्चे चल जाते हैं ना तो एक माइंड फ्री हो जाता है कि हाँ आप सारे काम जो है रिलैक्स होके करेंगे, टेंशन नहीं रहता है। पहले उसे नाश्ता वगैरह दे दो तो टेंशन फ्री।
तो मेरी, मैं वीडियो को यहाँ पे एंड करती हूँ। आशा करती हूँ हमारा वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो एक लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट करना मत भूलिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं जो भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन घंटे को प्रे ऑन कर लीजिएगा। Take care, bye bye, thank you for watching video, bye bye guys, मिल।